देखिए प्रश्न में क्या दिया गया कि ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में कंपनी का पहला कारखाना लगाने की इजाजत कब दी गई? तो पहली बात अगर की जाए तो East India company, East India company की जो स्थापना की गई थी वो किस वर्ष की गई थी? तो याद रखना 1600 में। कब भैया? 1600 में। ईस्ट इंडिया कंपनी जो अपना कार्य शुरू किया था वह 1601 में किया था, यानी कि इसने वर्क करना कब कार्य किया तो आप बोलोगे 1601 में। अगर बात की जाए ईस्ट इंडिया कंपनी की, अगर बात करें जब स्थापना की गई थी उस टाइम भारत का जो शासक था यानी कि मुगल शासक कौन था? अकबर। कौन था भैया? अकबर। लेकिन जब ये ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में अपना कारखाना लगाना चाहती है, यानी कि कहाँ पे? सूरत में, ये मंजूरी किसने दी थी? 1615 के अंदर। और ये मंजूरी किसके द्वारा दी गई? जहांगीर के द्वारा। किसके द्वारा दी गई? जहांगीर के द्वारा दी गई। तो कई बार ये प्रश्न आता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की जो फैक्ट्री थी वो कहाँ पे थी भारत में? सूरत में। क्या बोलोगे? सूरत में। जबकि पुर्तगालियों का जो केंद्र होता था वो कौन सा था? गोवा। कौन सा था? गोवा में। लेकिन पुर्तगालियों ने अपनी फैक्ट्री लगाई थी कालीकट, केरल के अंदर, कालीकट। तो पर, प्रमोद नमस्कार, Anand Azad good evening, good night sir, good night भी होगी क्या अभी से पहले? मनोज पचार जय हिंद भाई, जय हिंद। अर्जुन राम राम भाई, राम राम। प्रदीप राम राम। सभी को नमस्कार, सभी को राम राम। इस क्वेश्चन का जो राइट उत्तर होगा वो जहांगीर होगा। एक बात बताइए, जहांगीर के समय काल को या शासन काल को चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। एक तो बात याद रखना, जहांगीर का समय काल कई बार पूछता है तो आप बोलोगे सर 1605 से लेकर 1627 तक। कई बार ये प्रश्न आता है कि सर जो जहांगीर ने कौन से सिख गुरु को मृत्युदंड की सजा दी थी, तो बोलोगे आप अर्जुन को, यानी को अर्जुन को मराने वाले व्यक्ति का नाम क्या आएगा? जहांगीर। क्या आएगा भैया? जहांगीर। अगले प्रश्न को देखिए, अगले प्रश्न में क्या दिया गया देख ले भाई अर्जुन तेरा बदला। निम्नलिखित में से भारत का कौन सा क्षेत्र पुर्तगालियों का प्रथम व्यापार केंद्र था? यानी कि पुर्तगालियों का, पुर्तगालियों ने जो अपनी फैक्ट्री लगाई थी 1502 के अंदर, तो पुर्तगालियों की जो फैक्ट्री लगती है भारत में 1502 के अंदर, तो वो कौन सा प्रमुख केंद्र होता था? तो प्रमुख केंद्र की बात कर रहा है तो प्रमुख केंद्र का मतलब उनकी राजधानी जो थी वो कौन थी भैया? गोवा। तो यानी कि कई बार ये प्रश्न आता है कि पुर्तगालियों ने गोवा पे अधिकार कब किया, तो आप बोलोगे 1510। कब किया? 1510। और कब तक किया आपके? 1961। तो कई बार ये भी प्रश्न आता है कि पुर्तगालियों से हमने गोवा को कब आजाद करवा लिया? 1961 में। कब करवाया था? 1961 में। कई बार ये प्रश्न आता है कि पुर्तगाली कहाँ के रहने वाले थे, तो आप बोलोगे सर यूरोप के। कहाँ के थे भैया ये? यूरोप के। यानी कि यूरोपीय कंपनी में सबसे पहले भारत आने वाली कंपनी भी कौन सी थी? पुर्तगाली। ठीक है ना, ये बताना। दूसरी पूछे तो आपको क्या बताओगे? अंग्रेज बताओगे। ठीक, कौन सी बताओगे? अंग्रेज। अगर मैं बात करूं यहाँ पे यूरोप, तो पुर्तगालियों में भारत आने वाला पहला व्यक्ति कब आया था? चौदह सौ अट्ठानवे में। और उस व्यक्ति का नाम क्या है? वास्को डी गामा। तो ये वास्को डी गामा भारत में कहां प्रवेश करता है? कालीकट। कहां पे? कालीकट। कालीकट। तो कालीकट नामक ये तट पड़ता है आपके, कहां पड़ता है? केरल में पड़ता है। एक तो याद दिखाना। कई बार ये प्रश्न आता है कि पुर्तगालियों की देन क्या है भारत में। जो आप प्रिंटिंग प्रेस देखते हो ना, जो कागज वगैरह देखते हो, प्रिंटिंग प्रेस की मशीन देके गए और बताते हैं कि भारत में अनानास की खेती भी किसने दी थी? पुर्तगालियों ने। और तंबाकू की खेती भी किसके द्वारा दी गई? पुर्तगालियों के द्वारा दी गई।
हाँ, कालीकट का एक शासक था जोमेरिस नाम करके, जमोरिन ने, उसने चौदह सौ अट्ठानवे में किसका स्वागत किया था? वास्को डी गामा का। अगले प्रश्न को देखिए, इतनी बातें सही एक प्रश्न में। दो हज़ार ग्यारह की, हाँ देखिए दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार अरुणाचल प्रदेश भारत का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला इनमें से कौन सा राज्य है? तो सबसे कम की अगर बात की जाए तो आपके सभी को पता अरुणाचल प्रदेश है, और अरुणाचल प्रदेश का प्रति व्यक्ति जनघनत्व कितना आपके सत्रह, और पूरे भारत का कितना है भैया? तो इस प्रश्न में थोड़ा सा प्रिंटिंग ऑप्शन दिए नहीं तो इसको छोड़ो एक बार। अगले प्रश्न में देखिए, ये सही है। हर्षचरित्र व कादम्बरी नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? हर्षचरित्र और कादम्बरी नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो आप बोलोगे बाणभट्ट के द्वारा। बाणभट्ट किसके दरबार में कवि था भाई? हर्षवर्धन। और हर्षवर्धन के दरबार में दूसरा चीनी यात्री भारत आने वाला व्यक्ति हवेन सांग। और हर्षवर्धन के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई रत्नावली और प्रियदर्शिका। तो प्रियदर्शिका और रत्नावली किसकी पुस्तक है? तो बोलोगे हर्षवर्धन की। तो बाणभट्ट के द्वारा कौन सी पुस्तक? हर्षचरित्र और कौन सी बताओगे? कादम्बरी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, अष्टाध्यायी किसकी लिखी हुई है? पाणिनि की। अष्टाध्यायी किसकी है? पाणिनि की। और गबन, गोदान, प्रेमा, फटे हुए जूते, करमचंद सॉरी कर्मभूमि, रंगभूमि सब किसके? मुंशी प्रेमचंद की। और मेगस्थनीज के द्वारा लिखी गई थी इंडिका पुस्तक, ये भी ध्यान देना। अरे क्यों गया है? अगला प्रश्न देखिए, पेंसिल की जो लीड होती है, यानी कि जब स्वप्न से पेंसिल छिलते हो तो एक ब्लैक रंग का दिखाई देता है आपको, तो हाँ जो पेंसिल की नीड होती है वो किसकी बनी होती है? ग्रेफाइट की। और याद रखना ग्रेफाइट आपके विद्युत का कुचालक और सुचालक दोनों रूप से कार्य करता है, ग्रेफाइट, ये आपको ध्यान देना है। अगले प्रश्न में देखिए, अगले प्रश्न में क्या देंगे, भारत के संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? देखो संविधान निर्माण के समय आपको पता है संविधान निर्माण के समय लगभग कितने वर्ष का समय लगा है? तीन वर्ष का। कितने वर्ष का समय लगा है? यानी कि दो वर्ष ग्यारह माह और अट्ठारह दिन, मोटे मोटा अगर देखा जाए तो तीन वर्ष। इस तीन वर्षों के दौरान में जो संविधान निर्माण की टोटल बैठकें हुई है वो कितनी हुई है? एक सौ छियासठ है। कितनी हुई है भैया? एक सौ छियासठ बैठकें हुई है, आपको ये ध्यान देना। लेकिन संविधान निर्माण में कुल अधिवेशन की बात कर ले कि सर अधिवेशन कितने हुए थे, अधिवेशन आपको बताना है तो आपको बताओगे एक प्लस में ग्यारह बराबर में टोटल कितने हो गए, यानी कि जो अंतिम अधिवेशन था 24 जनवरी 1950 को, तो वो बारहवां और अंतिम अधिवेशन कहलाता है। जबकि पहले अधिवेशन की अगर बात की जाए तो याद रखना 9 दिसंबर 1946 को, 9 दिसंबर 1946 में इसकी जो अध्यक्षता की थी वो एक अस्थायी सदस्य के रूप में की थी, जिसका नाम आता है डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। और इस बैठक के अंदर टोटल कितने व्यक्ति उपस्थित हुए थे? दो सौ सात व्यक्ति उपस्थित हुए, जिसमें से बारह महिलाओं ने भाग लिया था। कितनी महिलाओं ने भाग लिया था? बारह महिलाओं ने भाग लिया था। अगर एक पर्सन आज आपसे संविधान निर्माण की कौन सी बैठक में स्थायी अध्यक्ष बनाया गया? तो बोलोगे दूसरी बैठक में, और दूसरी बैठक कब होती है? 11 दिसंबर 1946 में। और बैठक किसको, सॉरी अध्यक्ष किसको बनाया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। तो इस प्रश्न का जो राइट उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा आपके? नो। लेकिन हमारी जो संविधान सभा का गठन किया जाता है वो कब किया जाता है? 6 दिसंबर 1946 को, केंद्रीय आपके जो वर्तमान संसद भवन, वर्तमान वाली पुरानी वाली में, केंद्रीय कक्ष के अंदर, जो फ्रेंच प्रथा के अकॉर्डिंग उसका स्वागत किया गया। अगले प्रश्न को देखिए, रिवर्स फ्लिप का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से? बताइए, क्रिकेट से, पोलो से, हॉकी से या आपके बैडमिंटन से? रिवर्स फ्लिप किससे भैया? हॉकी से। किससे रिलेटेड है ये? हॉकी से। तो खेलों की शब्दावली से भी याद रखना आपको प्रश्न। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिए गए, खुदाई से प्राप्त अशोक के अधिकांश शिलालेख किस लिपि में लिखे गए? अशोक के जो शिलालेख हैं वो टोटल आपको कितने मिलेंगे? 14 शिलालेख। लेकिन अशोक का 13वें शिलालेख में अशोक के एकमात्र युद्ध का वर्णन मिलता है जिसका नाम आता है कलिंग। तो कई बार प्रश्न आता है कि कलिंग के युद्ध का वर्णन कौन से शिलालेख में मिलता है? 13वें शिलालेख में। और ये 14 के 14 जो शिलालेख लिखे गए ये किस भाषा में लिखे गए हैं? ब्राह्मणी भाषा में या ब्राही भाषा बोलते हैं इसको, ये याद रखना आपके। अशोक ने अपना शासनकाल किस वंश में किया था? तो बोलोगे सर मौर्य वंश में। तो मौर्य वंश का तीसरा शासक कौन था? सम्राट अशोक। अशोक किसका बेटा था? बिंदुसार का। अशोक किसका पुत्र था? तो आप बोलोगे चंद्रगुप्त मौर्य का। कई बार ये प्रश्न आता है कि अशोक के बेटे और बेटी को बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए कहाँ भेजा जाता है? तो आप बोलोगे श्रीलंका। और अशोक के समय बौद्ध धर्म की या बौद्ध संगीति लगाई गई थी कौन सी? तीसरी। तो बौद्ध धर्म की जो तीसरी संगीति लगती है वो कब लगती है? चार पाटलिपुत्र में लगी थी। वेरी गुड। अगले प्रश्न में देखिए, अगले प्रश्न में क्या दिए गए कि मानव मानस राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में पड़ता है? तो राष्ट्रीय उद्यान जो है ना उनके बारे में पूछा, जैसे, जैसे कान्हा, माधवगढ़, बांधवगढ़, पेंच, कनो नेशनल पार्क सारे पड़ते हैं मध्य प्रदेश में, जबकि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क और आपके मानस राष्ट्रीय उद्यान ये सब दोनों कहाँ पड़ते हैं आपके? असम में, ठीक है ना, ये आपको ध्यान देना। बक्सा नेशनल पार्क और सुंदरबन रिजर्व नेशनल पार्क कहाँ पड़ते हैं? पश्चिम बंगाल में। लेकिन गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में और सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में। और आपसे पूछ लेगा कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क देश का पहला बना था उत्तराखंड में, और देश का सबसे बड़ा आता है हेमिस नेशनल पार्क कहाँ पड़ता है आपके? लद्दाख के अंदर। अगले प्रश्न को देखिए, विश्व का सबसे बड़ा डाक तंत्र किस देश का है? तभी डाक तंत्र पूछ रहा आपसे, तो किस देश का भैया? भारत का। और विश्व में सबसे ज्यादा मतदाता संख्या किसकी है? वोटर की संख्या भी किसकी है? और जनसंख्या की दृष्टि से वर्तमान में बोले तो किसका है? लेकिन 2011 के अनुसार बोले तो चीन बताना है। वेरी गुड। अगले प्रश्न को देखिए, अगले प्रश्न में क्या दिए गए? हाँ, सत्य शोधक समाज की स्थापना किस व्यक्ति के द्वारा की थी? सत्य शोधक समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती, ज्योतिराव फूले की, कृष्णदेव राय की, राजा राममोहन राय की। देखो सत्य शोधक समाज जो चलाया गया था ये आपके ज्योतिराव फूले के द्वारा, ठीक ना। और एक बात बताइए, गुलामगिरी नामक पुस्तक भी किसकी है? और सत्यार्थ प्रकाश का लेखक कौन है? और वेदों की ओर लौटो ये बात भी किसने बोली थी? और आर्य समाज की स्थापना भी किसने की थी? और ब्रह्म समाज की स्थापना, और आत्मीय समाज की स्थापना, आधुनिक भारत का पिता किसे बोलते हैं? और इसे ये जो राजा की उपाधि है किस वंश ने दी थी? मुगल वंश ने। किसने दी थी? और मुगल में एक शासक था अकबर सेकंड। तो अकबर सेकंड के द्वारा दयानंद सॉरी राजा राममोहन राय को कौन सी उपाधि दी गई? राजा की उपाधि दी गई। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिए गए, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब की गई थी? यानी कि बाघों को गिनने की, यानी कि बाघ गणना किस वर्ष शुरू की जाती है? तो याद रखना 1973 में पहली बार अगर पूछे तो एक बताना, लेकिन जोड़ा बोले तो 1973 और 74 में इसकी शुरुआत की जाती है। अगर इस प्रकार आए तो ये बताना है, अगर सिंगल वर्ष दे तो क्या बोलोगे 1974 में। और उसके अकॉर्डिंग बताया जाता है कि वर्तमान में बाघों की जो संख्या है वो लगभग आपके तीन हजार सिक्सटी सेवन बाघ पाए जाते हैं भारत में। उनतीस सौ सड़सठ, सॉरी उनतीस सौ सड़सठ लगभग आप बोलोगे 3000 बाघ भारत में पाए जाते हैं, जिनमें से सबसे ज्यादा जो बाघ है वो मध्य प्रदेश में। कहाँ भैया? उसके बाद में सर्वाधिक बाघ पाए जाते हैं आपके कर्नाटक में, और उसके बाद में आपके उत्तराखंड में। तो सर्वाधिक बाघों की संख्या किस राज्य में है? तो आप बोलोगे एमपी में, ठीक है ना। लगभग आपके 526 बाघ पाए जाते हैं, 500 आपके 24 कर्नाटक में पाए जाते हैं और 442 के समथिंग इस प्रकार यहाँ पाए जाते हैं आपके उत्तराखंड में। तो सबसे ज्यादा बाघ किस राज्य में भैया? इसलिए ब-, मध्य प्रदेश को क्या बोलते हैं? टाइगर प्रदेश। और भारत का राष्ट्रीय पशु भी कब बनाया गया और किसको बनाया गया? आपके बाघ को। किसको बनाया गया? इससे पहले क्या होता था? एशियाई शेर। तो इस प्रश्न का राइट उत्तर क्या करूंगा? 1973 में। और बाघों की गणना याद रखना प्रत्येक कितने वर्ष बाद होती है? कितने वर्ष बाद? और अगर पूछ ले मानव गणना कितने वर्ष बाद होती है, पशुओं की गणना कितने वर्ष बाद होती है, और वनों की गणना पूछे तो वन संपदा कितने में होती है? दो में। अगले प्रश्न को देखिए, अगले प्रश्न में क्या दिए गए, प्याज और लहसुन में किस तत्व की उपस्थिति होती है? जब आप प्याज का और लहसुन का सेवन करते हो तो उसके अंदर किस तत्व का मिश्रण यानी कि जो उपयोग पाया जाता है? तो याद रखना पोटेशियम। किसका पाया जाता है भैया? पोटेशियम। तो पोटेशियम की मात्रा किसमें ज्यादा पाई जाती है? लहसुन और प्याज में। और इन दोनों में से अगर ज्यादा पूछे तो आपको लहसुन बताना, क्या बताओगे? लहसुन में। अगले प्रश्न को देखिए, अगले प्रश्न में क्या दिए गए, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के तट को क्या कहा जाता है? तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, देखो ये आपके पश्चिमी घाट है, ये आपके पूर्वी घाट है, ये आपके तमिलनाडु है और ये आपके क्या है? आंध्र प्रदेश। इस तटीय भाग का नाम क्या है? तो याद रखना इस तटीय भाग को कोरोमंडल तट बोलते हैं। जब लौटता हुआ मानसून जाता है तब इस पे वर्षा करता है, लेकिन जब भारत में मानसून आता है केरल में, कहां आता है? तो आपसे कई बार पूछता है कि पश्चिमी तट का नाम क्या है जो केरल में है, तो उसको क्या बोलोगे? देखो कोंकण तट कहा जाता है आपके गुजरात से लेकर गोवा तक के तट को, और जो काठियावाड़ तट है ये आपके काठियावाड़ जिला और कहां पड़ता है ये?
गुजरात में। तो पर्सन कभी कभार ये होता है, आपको ऐसे ना देकर ये बोलेगा कि पूर्वी तट का नाम बताइए, पूर्वी तट का, क्योंकि ये पूर्वी तट पे है, पूर्वी तट है, हाँ कोरोमंडल, क्या बोलोगे? तो मैंने क्या बोला, कभी कभार तो ये नाम ना देकर आपको सीधा बोल देगा कि निम्नलिखित में से कौन सा तट पूर्वी तट का हिस्सा कहलाता है, तब आप क्या बोलोगे? क्योंकि बाकी जो तट है एक दो और एक, सॉरी एक दो और एक तीन, ये कौन से तट के हिस्से हो गए? पश्चिमी तट। तो अंतर ये भी कर सकता है, ठीक है। पूर्वी में उत्तरी सरकार या उत्कल तट बोलते हैं, जो अड़ू सॉरी उड़ीसा के तट को कहा जाता है, जबकि ओनली फॉर तमिलनाडु के तट को कहा जाता है काकीनाडा तट। तमिलनाडु के तट को काकीनाडा तट कहा जाता है, तमिलनाडु के तट को कोरोमंडल तट कहा जाता है, उत्तरी सरकार या उत्कल तट उड़ीसा के तटीय क्षेत्र को बोलते हैं। ये पूरा का पूरा कहलाता है पूर्वी घाट या पूर्वी तट, और ये पूरा का पूरा कहलाता है पश्चिमी तट या पश्चिमी घाट, जिसे सादरी के नाम से जानते हैं। किससे बोलते हैं? सादरी के। सबसे पहले जो मानसून आता है वो भारत के किस राज्य में आता है? केरल में आता है। जब मानसून लौटता हुआ जाता है तो किस राज्य में जाता है? यानी कि किस राज्य में? जब भारत से मानसून जाता है तो किस राज्य में वर्षा करता है, और जब मानसून आता है तो किस राज्य में वर्षा करता है? वेरी गुड, धन्यवाद। नीली क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से? अब नीली क्रांति का उत्पादन भारत में किस लिए चलाया गया था? जैसे श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन के लिए, हरित क्रांति गेहूँ चावल यानी कि खाद्यान्न फसल के लिए, पीली क्रांति का संबंध तिलहन उत्पादन के लिए, गुलाबी क्रांति का संबंध आपके झींगा मछली उत्पादन के लिए और प्याज के उत्पादन के, जबकि लाल क्रांति का संबंध टमाटर और मांस उत्पादन के लिए, और भैया और एक पूछा जाता है आपके बादामी क्रांति मसाले उत्पादन के लिए, किसके लिए? रजत क्रांति अंडा उत्पादन के लिए, गोल क्रांति आलू उत्पादन के लिए। तो उसी प्रकार क्या पूछा गया आपके नीली क्रांति, याद रखना मत्स्य पालन, किसके लिए? अगर कई बार प्रश्न आता है मुर्गी पालन भी किसमें आएगा भैया? जहाँ अंडा उत्पादन होता है, रजत क्रांति के अंदर, ये ध्यान देना। अगले प्रश्न को देखिए, अगले प्रश्न में क्या दिया गया? नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सर्वाधिक मूंगफली का उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो भारत में सबसे ज्यादा मूंगफली उत्पादन होती है आपकी रेतीली यानी कि बलुई मिट्टी में। गुजरात ऑप्शन में ना हो तब आप किसको चुनोगे? राजस्थान को। लेकिन प्रश्न में क्या दे रखा है? गुजरात। कई बार ये प्रश्न आता है कि जो मूंगफली है किस प्रकार की फसल है, तो याद रखना ये तिलहन फसल है। कैसी है? तिलहन फसल है। कैसी ये? तिलहन फसल है, लेकिन ऋतु के अनुसार देखा जाए तो ये कैसी फसल है? खरीफ की। कैसी फसल है भैया? खरीफ। जबकि जब मूंगफली का आप जो खाते हो वो एक प्रकार का क्या खाते हो आप? यानी कि जैसे आलू खाते हो तो आलू का पेय योग्य भाग कौन सा है? तना। तो उसी प्रकार मूंगफली का जो पेय योग्य भाग है उसका नाम भी क्या है? तना। कोई दिक्कत नहीं दीपक। तो मूंगफली उत्पादन में विश्व का पहला देश पूछे तो क्या बताओगे? तो भी क्या बताओगे आप? भारत। तो विश्व में सबसे ज्यादा मूंगफली उत्पादन भी कहाँ होती है? भारत में। और भारत में देखा जाए तो आपको गुजरात बताना है, दूसरा पूछे तो राजस्थान बताना है। एक बात बताइए, मूंगफली किस फसल में गिनी जाती है? खरीफ में। लेकिन फसलों के प्रकार में देखें तो क्या बोलोगे? तिलहन, क्योंकि तेल के लिए ज्यादा उपयोग में लेते हैं मूंगफली को। और भारत में सबसे बड़ी जो एशिया यानी कि भारत में मूंगफली मंडी कौन सी है? गुजरात की राजकोट, ठीक है ना। और राजस्थान में अगर देखा जाए तो वर्तमान में बीकानेर है ना, कभी कभार ये लूण कंसर भी हो जाती है।
हाँ, राजस्थान में, अरे वो उसका प्रश्न दूसरा है, ये बोल रहा है राजस्थान का राजकोट किसको बोलते हैं? राजकोट की जगह है गुजरात, तो गुजरात राजकोट में पड़ता है, वहाँ पे मूंगफली के ढेर लगे होते हैं। इसी प्रकार राजस्थान में ढेर लगे होते थे लूणकरणसर में, इसलिए उसकी तुलना कर दी लूणकरणसर को राजकोट से, ये याद रखना। निम्नलिखित में से किस ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहन कहते हैं? तो यानी कि इनमें से वह कौन सा ग्रह है जो पृथ्वी की जुड़वा बहन, आकार उसके द्रव्यमान में कोई ज्यादा परिवर्तन नहीं है, ट्विंस प्लेनेट कहा जाता है उसे, ठीक है ना। तो आपका राइट उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा? शुक्र को। किसको भैया? कई बार प्रश्न आता है कि सुबह का तारा सांझ का तारा भी किसको बोलते हैं? कोई भी उपग्रह नहीं है तो किसको बोलेंगे? पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह भी कौन सा है? पृथ्वी की बहन किसको बोलते हैं? जुड़वा ग्रह किसको बोलते हैं? सबसे गर्म ग्रह किसको बोलते हैं? यही है भाई शुक्र। सबसे गर्म भी कौन है? और जो गर्म होगी वो वस्तु चमकती है, इसलिए सबसे चमकीला ग्रह भी किसको बोलते हैं? शुक्र को बोलते हैं, ये भी याद रखना। और सूर्य से दूसरे नंबर पे ग्रह कौन सा पाया जाता है? क्योंकि सूर्य से पहले नंबर पे कौन सा भैया? बुध। आकार में सबसे छोटा कौन सा है? आकार में सबसे बड़ा कौन सा है? एक मानव ग्रह जिसपे व्यक्ति जीवन यानी कि जीवन संभव है, ग्रह पृथ्वी, क्योंकि उस पे ऑक्सीजन की प्रधानता है। मंगल पे नहीं है, चल रहा है कार्य। विटामिन ई का रासायनिक नाम बताना है। एक तो बताइए विटामिन ए का और विटामिन सी का। विटामिन ए का नाम है रेटिनॉल और विटामिन सी का है आपके एस्कॉर्बिक अम्ल, जबकि विटामिन ई का जो नाम आता है उसका नाम याद रखना टेकोफेरॉल। आपके किसका आता है? डी का।
विटामिन डी का टेकोफेरॉल है, कैल्सीफेरॉल है, ई का।
हाँ सही है, टेकोफेरॉल, हाँ ई का आएगा। कैल्सीफेरॉल एक बार देखना इसको, एक बार देख लो, ये गलती नहीं होना चाहिए भाई साहब। ये विटामिन ए में कोई गलती नहीं आनी चाहिए। ए का रेटिनॉल आता है, बी का थाइमिन आता है और बी सॉरी विटामिन सी का एस्कॉर्बिक अम्ल, विटामिन हाँ टेकोफेरॉल आपके विटामिन के का बता रहे हैं, सही है। उत्तर संख्या क्या हो जाएगा आपके? टेकोफेरॉल। कैल्सीफेरॉल की अगर बात करें तो विटामिन ई की बात कर रहा है, कोई नहीं, वेरी गुड। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिखे। हाँ, दलदली भूमि में मुख्यतः कौन सी गैस निकलती है?
दलदली भूमि के अंदर, यानी कि दलदली जो भूमि होती है जहाँ पानी की प्रधानता ज्यादा की जाती है या नाली वगैरह होती है, उसमें सबसे मात्रा किसकी होती है? किसकी होती है? जहाँ चावल के खेत होते हैं तो वहां पे भी किसकी प्रधानता होती है? जो पशु होते हैं, डेयरी वगैरह होती है, पशु अपने जुगाली करते हैं तो उसके भी जो बदबू आती है वो किसकी आती है? और याद रखना कचरे के ढेर हो गए, यानी कि इसका सूत्र क्या है? सी एच फोर। जो गोबर गैस होती है उसका मुख्य घटक भी कौन सा होता है? लेकिन प्रकाश संश्लेषण में सहायक कौन होती है? और पृथ्वी के वायुमंडल में इसकी मात्रा कितनी है? जीरो पॉइंट तीन परसेंट। और पृथ्वी के वायुमंडल में इसकी मात्रा कितनी है? और सूर्य के अंदर सर्वाधिक गैस कौन सी होगी? जहां हाइड्रोजन होगी वहां दूसरी कौन सी होगी? तो सबसे हल्का तत्व कौन सा होता है और उसके बाद कौन सा होता है? यानी कि ये हाइड्रोजन किसी चीज को ब्लास्ट कर देता है, इसलिए प्रयोग में ना लेकर किसको प्रयोग में लेते हैं? तब हम क्या बोलते हैं? सबसे हल्की ग्रह हीलियम को। अगले प्रश्न को देखिए, गुब्बारों में भरी जाती है, वायुयान के पहियों में भरी जाती है। भारत में हरित क्रांति का जन्मदाता कौन है? इसको तो गलत नहीं करोगे मेरे हिसाब से। भारत में पूछ रहा है तो भारत में हरित क्रांति का जो जनक है उसका नाम है स्वामीनाथन। कौन है? जबकि विश्व में पूछे तो और पीली क्रांति का संबंध, पीली क्रांति का संबंध किसे? सेम पिचोत्रा। हाँ, सरसों, पहले सरसों होती थी, अब आपको क्या बोलना है? तिलहन उत्पादन। पीली क्रांति आती है आपके। तो विश्व में हरित क्रांति का जनक कौन है? नॉर्मन बोरलो। और इसी के नाम पर सबसे बड़ा पुरस्कार दिया जाता है किसमें? कृषि जगत में। किसमें दिया जाता है? बात कृषि की चल रही तो कृषि मिलेगा। अगले प्रश्न को देखिए, अगले प्रश्न में क्या दिए गए? उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल त्रासदी, यानी कि भोपाल के अंदर बताया जाता है कि चार दिसंबर, चार दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को एक गैस रिसाव होती है जिसमें पंद्रह हजार लोग मारे, मारे जाते हैं। और ये मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल के अंदर हुई। इसका नाम आता है मिथाइल आइसोसाइनेट। मिथाइल आइसोसाइनेट, ये याद रखना। और मिथाइल मरकैप्टन नामक एक एलपीजी गैस देखी होगी आपने, जो अपन रोटी बनाते हैं उसमें से बदबू आती है ना, वो मिथाइल मरकैप्टन आती है। ये आपके कौन से मिथाइल आइसोसाइनेट जहरीली गैस में पड़ी जाती है, जिससे कितने लोगों की मृत्यु हुई थी? पंद्रह हजार लोगों की। और ये घटना कब घटती है? उन्नीस सौ चौरासी में। और ये कहां पे घटती है? भोपाल में। अगले प्रश्न को देखते हैं भाई साहब कि मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? मुस्लिम लीग, तो मुस्लिम लीग की स्थापना पूछ रहा है। मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ पांच में, उन्नीस सौ छह में, उन्नीस सौ तेईस में, उन्नीस सौ उनतीस में। उन्नीस सौ छह में स्वदेशी आंदोलन है या उन्नीस सौ पांच में? याद रखना स्वदेशी आंदोलन और बंगाल विभाजन कब हुआ था और रेलवे बोर्ड की स्थापना भी कब हुई थी। लेकिन यहां क्या पूछ रहा है? मुस्लिम लीग की स्थापना अगले वर्ष होती है उन्नीस सौ छह में। उन्नीस सौ छह में आपको ध्यान देना है। स्वराज पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ और लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? उन्नीस सौ, जिसकी अध्यक्षता की थी पंडित है। और किसकी मांग की थी? स्वराज, यानी कि पूर्ण स्वराज की मांग की थी। भारत का प्रथम वायसराय कौन था? कोई नहीं बोलेगा, एक ही इंसान बोलेगा, उसका नाम है दीपक। भारत का पहला वायसराय बताना दीपक।
गल है, पढ़ियो कौन था लाला? लॉर्ड कैनिंग कौन था? और भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग, ये आपको बताना है। और इसके समय भारत की पहली नियमित जनगणना करवाई गई थी अठारह सौ इक्यासी में। भारतीय पंचायती राज व्यवस्था सुना होगा आपने, नगर निगम सुना होगा, उसे हम बोलते हैं स्थानीय स्वशासन। क्या बोलते हैं? तो स्थानीय स्वशासन का पिता कौन है? लॉर्ड रिपन। बहुत बढ़िया, सबसे अच्छा वायसराय भी कौन था? एक बहुत बढ़िया, जैसे मोदी है ना वैसे था ये। अब मोदी इंसान अच्छा है, कभी आप गलत कहो दो उसको, मोदी बहुत बढ़िया है। आगे देखिए, मुगल सम्राट अकबर ने नौ रत्नों में से एक टोडरमल का संबंध किस क्षेत्र से? देखो नौ रत्नों का अलग अलग काम था। जैसे एक प्रमुख कवि था फैजी नाम करके, कौन था? साहित्यकार था अबुल फजल, प्रमुख सेनापति था मानसिंह, और प्रमुख आपके संगीतकार था तानसेन। तो उसी प्रकार से जो टोडरमल का संबंध है दोस्तों, ये वहां पे भूमि मंत्री था, इसको राजस्व मंत्री बोलते हैं या वित्त मंत्री बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वित्त मंत्री। वैसे अगर ऑप्शन में देखा जाए तो यहाँ पे देखो भूमि होगी तो वहां पे क्या होगी, और वित्त होगा तो यानी कि व्यापार हो रहा, तो इसमें उत्तर क्या हो जाएगा? तो वैसे मैं बता रहा हूं भूस्व राज व्यवस्था ना मिले तो क्या मिलेगा? वित्त मंत्री। अब व्यापार कृषि ये सारी बातें आ जाएगी, उपयुक्त सभी। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने हिंदू तीर्थ यात्रा कर समाप्त कर दिया था? अब बताइए। अरे बताते हैं कि इसकी पत्नी थी हरकाबाई, जिसको मरियम नाम दिया था, और वो रूट के पंद्रह सौ बासठ में चली जाती है, तो उसको वापस बुलाने के लिए अकबर के द्वारा ये दास प्रथा हो गई, तीर्थ कर हो गया, जजिया कर हो गया, इसको शामिल कर हटाता भाई। अगले प्रश्न में देखिए क्या देखिए, पंद्रह सौ तिरसठ किस वायसराय ने विलय नीति की लागू की थी, यानी कि राज्य को हड़प नीति। वेरी गुड, ये लागू हुआ था आपके अठारह सौ चौवन में। वेरी गुड, लॉर्ड डलहौजी, इसी के शासनकाल में डाक व्यवस्था भी शुरू की थी, डाक टिकट जारी की गई थी, और इसी के समय रेलवे की व्यवस्था भी की गई थी। और इसके बाद में गवर्नर जनरल कौन बना था, और इसको गवर्नर जनरल के पद से हटाकर किसमें बदल दिया? वायसराय में बदल दिया। लॉर्ड माउंटन याद रखना, आजादी के समय भारत का क्या था? वायसराय। तो पहला ब्रिटिश आजादी के बाद और अंतिम ब्रिटिश भी बोले तो, लेकिन भारत का अंतिम स्वतंत्रता का अंतिम पूछे तो सी राजगोपाला। अगले प्रश्न को देखिए, अगले प्रश्न में क्या दिया गया? वो भारतीय था। भारत में पंचायत का सदस्य बनने के लिए, अब पंचायत का बनो चाहे नगर पालिका का बनो चाहे वार्ड पंच का बनो चाहे नगर परिषद का बनो, तो कितने वर्ष की आयु चाहिएगी? लेकिन लोकसभा का सदस्य बनने के लिए और विधानसभा का बनने के लिए और सीएम बनने के लिए और पीएम बनने के लिए, तो सभी के लिए कितनी है? सारे लिखने लग रहे हैं एक में ही।
हाँ, और राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए 30 वर्ष, और विधान परिषद का 30 वर्ष, और वोट डालने के लिए, तो ये वोटर के लिए भैया, और ये सरपंच के लिए। तो यहां राइट उत्तर क्या मिलेगा? राष्ट्रपति बनने के लिए, उपराष्ट्रपति बनने के लिए और राज्यपाल बनने के लिए, तो तीनों के लिए कितनी है? 35 वर्ष। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिए गए, जून से सितंबर के दौरान तैयार होने वाली फसल क्या कहलाती है? एक बात बताऊं क्या, आज किसी ने भी क्लास को शेयर नहीं किया।
मैंने किया सर।
देखिए सात आठ टाबर देख, आज अपनों भी थे भी कौन जुड़ रहा, ये कौन चला रखे हो
देख शेयर करिए मैं देख।
सर? एक क्वेश्चन छोड़ दिया अभी राठौड़, कोई नहीं देख लेंगे उसको। प्रश्न देखिए क्या दिया, जून से सितंबर के दौरान तैयार होने वाली फसल क्या कहलाती है? अब जून से सितंबर गर्मियों के महीने में क्या कहलाती है? और जो सितंबर से लेकर अप्रैल तक चलती है रबी की फसल। स्वतंत्रता के बाद देशी रियासतों के एकीकरण का उत्तरदायी किसको? इसलिए भारत का एकीकरण का जो नाम दिया जाता है वो किसको दिया जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को। तो इसका राइट उत्तर क्या मिलेगा? सरदार। इसको सरदार की उपाधि किसने दी थी? बारदोली गांव की महिला। जबकि इसको भैया लौह पुरुष की उपाधि किसने दी थी? लौह पुरुष। तो याद रखना महात्मा गांधी ने। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह की उपाधि किसके द्वारा दी गई? महात्मा गांधी के द्वारा। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिए गए कि सन 1815 ई में कलकत्ता में आत्मीय समाज की स्थापना, जो बाद में चल के क्या बन जाता आपके ब्रह्म समाज बन जाता। और कब बनता ये? 1828 में। तो इन दोनों के लिए क्या बताओगे आप? राजा राम मोहन राय। तो ये बताइए मुझे, दयानंद सरस्वती के द्वारा कौन सा समाज चला गया?
आर्य समाज की स्थापना दयाराम सरस्वती ने की।
1875 में। और कहां की थी? और आत्मीय समाज की स्थापना कहां होती है? और ये बाद में चल के क्या बन गया? वेरी गुड। 1867 के अंदर आत्मीय समाज की स्थापना की जाती है आत्माराम पांडुरंग ने। आत्माराम पांडुरंग, हाँ आत्मीय तो ये रहा, सॉरी, प्रार्थना समाज की, प्रार्थना समाज।
तो इसका नाम आएगा आत्माराम पांडुरंग के द्वारा, और ये की गई थी आपके कलकत्ता में। और एक आती है रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ सड़सठ में, सॉरी अठारह सौ सत्तानवे में। हाँ, अगले प्रश्न को देखिए, नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से? ये तो गलत नहीं होगा, क्योंकि 7 अगस्त 2021 में ओलंपिक के अंदर इसने क्या जीत लिया था? Gold medal. और इस कारण 7 अगस्त को प्रत्येक वर्ष हम क्या बनाते हैं? भाला फेंक दिवस किस तारीख को आता है? 7 अगस्त, क्योंकि नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक में जेवलिन थ्रो में क्या लिया था? Gold medal. अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मुगल शासक ने सिख गुरु तेग बहादुर की हत्या की थी? और ये कौन से नंबर का गुरु है? और जबकि पाँचवें नंबर गुरु की हत्या किसने की थी? और पाँचवें गुरु का नाम क्या था? अर्जुन देव। और नौवें गुरु की अगर बात की जाए तो तेग बहादुर आपको बताना है। वेरी गुड भाई साहब, वेरी गुड। अब चलाओ भाई सेशन को शेयर भी किया करो सारे, जितने भी लाइव देख रहे हैं सेशन को शेयर करें, और कम से कम 20 प्लस का तो आंकड़ा बना सकते हो आप। तो इसका प्रश्न का उत्तर क्या होगा भैया? औरंगजेब, ठीक है ना। और बताते हैं कि दिल्ली के चांदनी चौक के चौराहे के बीच में मरवा दिया था, इसकी गर्दन कटवा दी थी। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया प्रश्न में, किस मुगल बादशाह ने, किस मुगल बादशाह ने शासन काल में चित्रकला अपनी चरम सीमा पर पहुँच गई थी? तो किसके शासन काल में चित्रकला को बढ़ावा दिया गया था, इसलिए चित्रकला का स्वर्ण काल बोलते हैं जहांगीर को। लेकिन इसको बोला जाता है वास्तु, वास्तुकला या वास्तु ना बोलते तो इसको स्थापत्य बोलते हैं। स्थापत्य का मतलब होता है इमारतें वगैरह, और इसको बोला जाता है हिंदी साहित्य का। तो हिंदी साहित्य का ज्यादा प्रचलन किसमें पड़ा था? तो इसलिए हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल किसको बोलते हैं? मामा। और जहांगीर को क्या बोलते हैं? वास्तुकला का स्वर्ण काल और चित्रकला का स्वर्ण काल। तो एक बात बताए, इनमें से जहांगीर का पिता कौन है? शाहजहां तो बेटो है, बिल्कुल अकबर है। तो किमी कर लियो। हाँ, हुमायूं नामा पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? हुमायूं नामा पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई, जिसमें दो व्यक्तियों की जीवन कथा को दर्शाया गया, एक बाबर का और एक हुमायूं का, और बताते हैं गुलबदन बेगम के द्वारा, हुमायूं की बहन, चचेरी बहन। किस गुप्त शासक ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की?
याद रखना नालंदा विश्वविद्यालय ये एक बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ, किससे जुड़ा हुआ भैया? और यहीं पे बताते हैं कि आपने एक व्यक्ति सुना होगा, चीनी यात्री आया था ह्वेनसांग, तो ह्वेनसांग ने शिक्षा ग्रहण की थी और बताते हैं कि नालंदा विश्वविद्यालय आपके बिहार में पड़ता है, बिहार पटना के अंदर। और नालंदा की जो स्थापना की थी एक कुमार गुप्त ने, किसने की थी? कुमार गुप्त के द्वारा। बख्तियार खिलजी नामक एक शासक था, बख्तियार, और उन्हें देख ले, बख्तियार खिलजी नामक शासक था और उसने नालंदा विश्वविद्यालय को तुड़वा दिया। बख्तियार खिलजी के द्वारा तुड़वाया गया, जबकि बनाया किसके गया? कुमार गुप्त, जो बताते हैं गुप्त काल का अंतिम शासक। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया, स्कंद गुप्त आ गया, चलो उसका शासक मान लो। भगवान विष्णु को समर्पित पुरी, पुरी एक जगह पड़ती है और ये पुरी पड़ती है उड़ीसा में। कहां पड़ती है? उड़ीसा में। तो पुरी एक जगन्नाथ मंदिर है और ये पूछ रहा है कि पूरी जगह कहां पड़ती है, तो आप क्या बोलोगे? और उड़ीसा की राजधानी का नाम है भुवनेश्वर। तो कई बार ये पूछा जाता है लिंगराज मंदिर कहां पे है? उड़ीसा में। नटराज मंदिर भी कहां पे है? नहीं नहीं नहीं, नटराज मंदिर और मीनाक्षी मंदिर तमिलनाडु के अंदर पड़ते हैं। और कोणार्क सूर्य मंदिर कहां पड़ता है? उड़ीसा में। वेरी गुड, पढ़ते हो फिर तो आप यार। शून्य की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है जिन्होंने शून्य की खोज की और पूरी गणितीय संरचना को ही बदल दिया? यहां पे क्या कह रहा है ये, शून्य की खोज का श्रेय किसको जाएगा? पाइथागोरस तो कर ही नहीं सकते आप यार। पर्सन की पहली लाइन अब ऐसे तो तेरा पेपर में गलत होता है, अब तो दिल्ली पुलिस का पेपर दे के आया तो यही तो मार खा के आया तू। ओवर कॉन्फिडेंस कई बार होता है और वो नीचे लेके आता है। रोटी उतनी खानी चाहिए जो पेट में समा जाए। दो रोटी खा ली ठीक है, चौथी रोटी खाओगे ना तो ऊपर से डकार आओगी, डकार तो क्या होगी, पूरी डाकर ही आओगी थार तो। <laughs> अरे ये भी तो खा के आया रोटी, न्यू के रोटी अंगड़ लाग रहे होगे। <laughs> आगे देखिए तराइन का प्रथम युद्ध, सही कहता है कि तराइन का पहला पूछ रहे, तराइन की कितनी लड़ाई हुई है मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में? तो दो की बात करा कि प्रथम युद्ध में मोहम्मद गोरी और चौहान लड़े थे, इनमें से हार किसकी हो रही है? हार किसकी हो रही है ये बता दो। मोहम्मद गोरी इसमें हार जाता है और पृथ्वीराज चौहान इसमें। अब पृथ्वीराज चौहान दूसरा बताऊं या तीसरा बताऊं? तृतीय बताना है। अगले शासन को देखिए भाई साहब, पर्सन को सॉरी। अजंता की गुफाओं में अंकित चित्रकारी किस धर्म से है? महाराष्ट्र के औरंगाबाद में।
बौद्ध धर्म से संबंधित है ये। एलिफेंटा की गुफाएँ, अलोरा की गुफाएँ, अजंता की गुफाएँ, कनेरी की गुफाएँ सारी महाराष्ट्र में। भीमबेटका की गुफा पड़ती है आपके मध्य प्रदेश में, हाथी गुफा पड़ती है उड़ीसा के अंदर और अमरनाथ गुफा पड़ती है जम्मू एंड कश्मीर में। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसने गुप्त वंश की स्थापना की थी? वेरी गुड। और गुप्त वंश का कविराज किसको बोलते हैं? गुप्त वंश का कविराज, वेरी गुड, एक्सीलेंट। तो भारत का नेपोलियन भी किसको बुलाता है? अगला देखना, भारत में डाक सूचकांक प्रणाली का जो पिन प्रारंभ किया गया किस वर्ष किया गया? 1972 में। आपने देखा होगा पिन, जो पिन होता है ना वो उस क्षेत्र का लोकेशन बताता है। और पिन का फुल नेम कई बार पूछ लेता है। पी से बनता है personal index number, personal index number, ये पिन का फुल नेम है। अगला देखिए क्या दिए गए, भारत में प्रथम विद्युत रेल किस वर्ष चली थी? दीपक बोलेगा, दीपक। यहां पे पहली विद्युत बोली है यार, याद रखना 3 फरवरी 1925 के अंदर चली थी मुंबई में। है। अगले प्रश्न को देखिए, पृथ्वी तल के कितने प्रतिशत, अब कोई नहीं बोलेगा, एक ही बोलेगा और वो बोलेगा मनोज। प्रश्न बतानो के सुना कौन तन दिखा को नहीं। पृथ्वी तल के कितने प्रतिशत भाग पर महाद्वीपों का विस्तार पाया जाता है? पृथ्वी के कितने प्रतिशत पे आपके महाद्वीपों का भाग पाया जाता है? एक बात देख ले, पृथ्वी के 71% पे क्या पाया जाता है और बाकी शेष कितना बच गया? कॉमन सेंस वाली तो बात यही है। और पढ़ता है 27 का भी पढ़ा है, खा गया ना मार, तुझे मोर बनाना पड़ेगा। बस बस आज हो रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य जंगली गधों के लिए फेमस है? कि गधे गधे पाए जाओ रहे, सॉरी हाथियों के लिए, जंगली गधों के लिए तो ये आपके पड़ता है ना, ये गुजरात का होगी रे। जंगली हाथियों के लिए याद रखना पेरियार नेशनल पार्क, और ये कहां पड़ता है? केरल में। तो नागरहोल वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में, कमेंट करके बताइए।
कर्नाटक। सिंधु घाटी सभ्यता का एक विशाल स्नानागार, तो बड़े बड़े जो स्नानागार पाए गए, बड़े बड़े अन्न भंडार पाए गए, वो कहां पाए गए? जबकि अन्न भंडार अकेला पूछे तो कहां बताओगे? अन्न भंडार यानी कि अन्नों को स्टोर करने वाली
मोहनजोदड़ो में नवंबर मोटा किया बादशाह घड़ा रहता है।
के बेरो शहरी लोग हैं। दो दो आएंगे इस प्रकार का था ये। एक उरला पासू पैड़ी थी, एक उरला पासू पैड़ी। उरु भी बढ़ता, उरु बढ़ता, उरु निकलता। आज इधर निम्नलिखित में से बात नहीं भाई साहब, आशीष जुड़ा हुआ है। एक तो ये मनीष हो गया, बनवारी हो गया, ये कहां घूम रही है? राजवीर हो गया, ये कोई नहीं, ये स्टूडेंट ही है, जीके का स्टूडेंट कौन ही है। निम्नलिखित में से कौन से कोयले की सर्वोत्तम किस्म है? तो कोयले की सबसे घटिया किस्म होती है पीट कोयला, और सबसे ज्यादा कार्बन की मात्रा 80 से ऊपर होती है एंथ्रेसाइट में। और भारत में सर्वाधिक जो कोयला पाया था उसका नाम है बिटुमिन कोयला। कौन सा है? और जो कोयला जलता वो हरे रंग का प्रकाश देता उसका नाम लिग्नाइट कोयला, लिग्नाइट कोयला। और जो आपके भट्टों पे हो गया वगैरह वगैरह, हम किसका प्रयोग करते हैं आपके? पीट कोयला। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिए गए, क्या दिक्कत होगी फिर? बढ़िया बात है, प्रश्न जितना याद करो उतनी अच्छी बात है। भारतीय इतिहास में बाजार मूल्य नियंत्रण पद्धति की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी?
अकबर गई।
अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा की गई थी भाई साहब। निम्नलिखित में से किस खेल में फ्री थ्रो शब्द का प्रयोग किया जाता है?
बास्केटबॉल।
मनीष जुड़े क्लास में भाई साहब, राजवीर घूम रहे हैं कहीं, बताइए। Free throw, cricket, hockey, basketball, football, try करो।
आपनो बास्केटबॉल है। फुटबॉल है सर।
फ्री थ्रो किसमें है?
बास्केटबॉल।
किसमें भैया? बास्केटबॉल। तो इसका राइट उत्तर क्या करोगे? उत्तर संख्या। अगले प्रश्न को देखिए, किस राज्य, किस भारतीय राज्य को पोलो खेल का उद्गम माना जाता है? यानी कि पोलो खेल का प्राचीन नाम था चौगान। क्या नाम था? चौगान। और बताते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक की 1210 में इसी खेल को खेलते समय घोड़े से गिर के मृत्यु हो जाती है और इस पोलो खेल की उत्पत्ति मानी जाती है मणिपुर से। कहां से मानी जाती है? मणिपुर से। यह ध्यान देना। अगले प्रश्न में देखिए क्या दिए गए, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहां पर स्थित है?
त्रिवेंद्रपुरम।
त्रिवेंद्रपुरम में पड़ता है आपके भैया। अरे सही है, त्रिवेंद्रमपुरम। या त्रिवेंद्रम मिल जाए या तिरुवनंतपुरम मिल जाए। और ये कहां पड़ता है आपके?
विक्रम साराभाई।
और याद रखना विक्रम साराभाई आपके इसरो का पहला अध्यक्ष भी था। इसरो का पहला चेयरमैन कौन था? तो उपग्रह वगैरह जो है आपके लॉन्चिंग पैड कहां से की जाती है? सतीश धवन। और ये कहां पड़ता है? आंध्र प्रदेश में। अगला देखिए, क्रिकेट पिच में पोलिंग क्रीज और स्टंप के बीच की दूरी पूछ रहा है।
क्या सर?
एक
बाईस बाईस।
वेरी गुड, 22 गज। और ये आपके लगभग कितनी फीट होती है? 6 फीट होती है।
वो तो बता था सर।
अगला प्रश्न देखिए, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा रिएक्टर, परमाणु, वेरी गुड। और ये कहां पड़ता है? महाराष्ट्र में। कहां पड़ता है? महाराष्ट्र में। परमाणु रिएक्टर पूछ रहा है आपका। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहां पर है?
बेंगलुरु।
भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहां पड़ता है? बेंगलुरु में। अंतरिक्ष, वेरी गुड। और इसका हम फुल नेम पढ़ेंगे तो क्या बन जाएगा ये? और अगले प्रश्न को देखिए क्या दिए गए, निम्नलिखित में से किस रोग की पहचान करने के लिए, कोई नहीं बोलेगा, अर्जुन बोलेगा बस, कोई नहीं बोलेगा। और एलिसा परीक्षण का प्रयोग किया जाता है। आप जाते हो और आप बोलते हो हमारा ये टेस्ट करना है, और वो पूरे उसका निचोड़ निकालेगा, आपको बीमारी कब थी, कितने परसेंट कब तक रही, कारण क्या है, कैसे हुई थी। तो याद रखना आपके ये। और विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है?
एक दिसंबर।
तो यानी कि जो एलिसा नामक जो परीक्षण किया जाता है, टेस्ट किया जाता है, तो ये किस चीज का टेस्ट करता है? एड्स का
टेस्ट कराना पड़ी सर
ना। भारतीय संविधान में नागरिकों को कितने मूल अधिकार दिए गए? कोई नहीं बोलेगा, एक आदमी बोलेगा, दीपक बोलेगा, पक्का मेरा है। पहले कितने थे? 7 थे, एक हटा दिया मूल संपत्ति का। और ये मौलिक अधिकार कहां से लिए गए? अमेरिका से। भाग संख्या 3 के अंदर है ये।
हाँ, सम, वो हटायो 1978 में। भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून से सबसे ज्यादा वर्षा, ये मानसून सबसे पहले किस राज्य में प्रवेश करता है? अभी पढ़ा है, अभी पढ़ा था हमने। इसने क्या बोला है? दक्षिणी पश्चिमी मानसून सबसे ज्यादा वर्षा मानसून से सबसे पहले किस राज्य में प्रवेश करता है? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? और अगर पूछ ले इस मानसून से जो ज्यादा वर्षा होती है किस राज्य में होती है,
मध्य प्रदेश, मेघालय,
और ये मानसून जो आता है भारत में कब प्रवेश करता है, तो याद रखना जून के पहले वीक में।
जून से जुलाई।
और ये केरल के कौन से तट पे आता है, तट पूछ ले तो अभी पढ़ा था, याद होने लग गया राजस्थान तो शिवनाथ मालाबार। देख ले अर्जुन, इसको याद हो रहा, तुझे क्यों याद नहीं हो रहा, तुझसे छोटा होगा वो। दूरदर्शन से रंगीन प्रसारण किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? देख लेना ये प्रश्न को आप। आगे देखिए, विश्व वन्यजीव कोष द्वारा किस पशु का प्रतीक चिन्ह के रूप में लिया गया? बाघ है या पांडा है? वन्यजीव कोष, हाँ पांडा है आपके। कौन सा भैया? पांडा। आगे देखिए, भारत में करेंसी नोट पर उसका मूल्य कितनी भाषाओं में लिखा गया? यो नोट है, यो नोट है, यो आगलो है और यो पाछलो है, समझ गए नहीं? आगलो पाछलो समझ गया? या फ्रंट साइड है या बैक साइड है। बैक साइड पे लिखेड़ी है 15, कितने लिखेड़ी है? अगला पासा लिखेड़ी है 2, कितनी लिखेड़ी है? टोटल कितनी होगी? तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान देना दोस्तों। तो आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
सर प्लीज़ पीडीएफ सेंड मी।